हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे एक नए वीडियो में। गाइस, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अपना पुराना Instagram account कैसे लॉगिन करेंगे, कैसे वापस दोबारा से अपने फ़ोन में ओपन करेंगे। तो गाइस, आज हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि अगर आपका पुराना Instagram अकाउंट था जो कि इस समय आपके पास नहीं है और आप उसे दोबारा से अपने फ़ोन में लॉगिन करना चाहते हैं और आप ओपन नहीं कर पा रहे हैं, तो अपना पुराना Instagram अकाउंट ओपन करने के लिए गाइस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा, जिसे कि आप अपना पुराना Instagram अकाउंट ओपन कर सकें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले अपने फ़ोन में Instagram को ओपन कर लेना होगा। Instagram ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि हमारा पहले से एक पुराना अकाउंट लॉगिन है, तो हम इसे लॉग आउट करके ही आपको बताएंगे कि आप अपना पुराना Instagram अकाउंट कैसे ओपन करेंगे। गाइस, जब आप नया नया Instagram ओपन करेंगे डाउनलोड करने के बाद, तो आपके फ़ोन में कुछ इसी तरह से ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो गाइस, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ लॉगिन के नीचे यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो सिंपली आपको इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से फिर देख सकते हैं user name, email address, mobile number मांग रहा है, तो यहाँ पे भी आपको कुछ नहीं देना है। यहाँ पे देख सकते हैं कांट रिसेट your password का ऑप्शन दिख रहा है, तो सिंपली आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे फिर से नया पेज आपको देखने को एक मिल जाएगा। यहाँ पे सबसे ऊपर ये आपका ऑप्शन देखने को आपको मिल रहा है, देख सकते हैं जैसे कि रिकवर your Instagram password, उसके साइड में यहाँ पे एरो का ऑप्शन दिख रहा है, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। फिर से आपको थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए नीचे साइड आना है। नीचे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे ब्लू कलर में विजिट this page का ऑप्शन दिख रहा है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है एक बार। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फिर से यहाँ पे नया इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऑप्शन देखने को आपको मिलेगा। पहला है my account was hacked, दूसरा है I forget my password. तो सिंपली आपको क्या करना होगा, यहाँ पे दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा, I forget my password. इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल लेना है। जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देंगे उसके बाद यहाँ पे नीचे दिखेगा सेंड लॉगिन लिंक का ऑप्शन, तो सिंपली आपको क्या करना होगा, इसी पे क्लिक कर देना है एक बार। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नया इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देख सकते हैं I am not robot का ऑप्शन दिख रहा है, उसके साइड में यहाँ पे एक बॉक्स का ऑप्शन दिख रहा है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कार्ड सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, आपको कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी बॉक्स में कार्ड दिख रहे हैं आपको सबको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन दिख रहा है, तो सिंपली आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं I am not robot, यहाँ पे सही का निशान लग जाएगा। फिर यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे एसएमएस सेंट, यानी कि आपके फ़ोन पे एक मैसेज गया होगा। देख सकते हैं यहाँ पे जैसे कि आपके फ़ोन में वो सिम लगा है तो आपको इसी पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपको क्या करना होगा, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको अपना मैसेंजर ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैसेंजर जैसे ही ओपन करेंगे तो सबसे ऊपर ही यहाँ पे एक मैसेज आया रहेगा Instagram लिंक का। तो सिंपली आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिंक दिख जाएगा आपको, इसी लिंक पे एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे एक बॉक्स दिखेगा कंटिन्यू यूज पॉसिबल रिस्क का, तो सिंपली आपको इस वाले बॉक्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद रीडायरेक्ट कर देगा आपके Instagram पे, तो आपको Instagram पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका आईडी लॉगिन हो जाएगा। आपका आईडी लॉगिन होके खुल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी आपके फॉलोअर्स रहेंगे, पोस्ट रहेंगे, यहाँ पे सब आपको देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हैं यही आईडी हमारा था, इसे लॉगिन करना था और यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। आपको कोई भी ईमेल आईडी की ज़रूरत नहीं होगी, नहीं तो कोई भी पासवर्ड की ज़रूरत होगी। सिर्फ एक लिंक भेज के अपना एक मिनट में आप अपना आईडी ओपन कर लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। गाइज इस तरह से आप अपना पुराना Instagram account ओपन कर सकते हैं। देख सकते हैं पूरा लाइव हमने ओपन करके आपको दिखा दिया है। तो उम्मीद करते हैं गाइज यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा होगा यह वीडियो आपके लिए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर देना, जिससे कि हमारा हर नए वीडियो आने वाला आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइज आज के लिए बस इतना है, मिलते हैं किसी अगले नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।